हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में। और और भी कॉमिक्स देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपका सपोर्ट रहेगा तभी तो आगे अपलोड करेंगे। तो देखते हैं ये Nagraj की पहली कॉमिक्स, Nagraj सीरीज का प्रथम कॉमिक्स लिखा हुआ भी है, आप देख सकते हैं। देखिए यह शुरू होता है। राज कॉमिक्स की एक दुर्लभ खोज, Nagraj. चित्रकथा परशुराम शर्मा, चित्रण चित्रांकन प्रताप मल्लिक, संपादक मनीष चंद्र गुप्ता। आतंकवादी गिरोह की तबाही का देवता संसार में फैले आतंकवादी संगठनों के नेताओं को प्रोफेसर नागमणि ने गोपनीय निमंत्रण भेजा। बरसों से नागमणि का संपर्क इन लोगों से बना हुआ था। प्रोफेसर द्वारा उन्हें महत्वपूर्ण सूचनाएँ मिली मिला करती थी, लेकिन इस बार कोई विशेष बात थी। प्रोफेसर ने उन्हें सूचना दी थी कि वह आतंकवादी गिरोह के लिए सबसे खतरनाक हथियार बनाने में कामयाब हो गया है और अब अपने उस हथियार की को किराए पे चलाना चाहता है। उसने इस हथियार का नाम रखा था Nagraj. रंगून की एक आलीशान इमारत में विभिन्न देशों से आए आतंकवादी नेता एक एकत्रित हो रहे थे। यहाँ का मौसम खास गर्म है। कनाडा और बर्मा के भौगोलिक स्थिति बहुत भिन्न है। अगर Nagraj हमारे मतलब का हथियार हुआ तो हम मिडिल ईस्ट को हिला कर रख देंगे। अटेंशन प्लीज़, आप सभी अतिथियों से अनुरोध है कि आप सेंट्रल हॉल में पहुंचकर अपनी अपनी सीटें ग्रहण कर लें। सब लोग इमारत के हॉल की ओर बढ़ने लगे। शायद वहाँ अपने हथियार की बोली लगवाना चाहता है। इमारत के सेंट्रल हॉल में। दोस्तों, Nagraj के निर्माण में मैंने अपनी ज़िंदगी की ज़िंदगी के बीस बीस बहुमूल्य वर्ष गंवाए हैं। एक नवजात शिशु पर मैंने अपना प्रयोग शुरू किया था और आज उसकी इक्कीसवीं वर्षगांठ है। उसके भीतर जो थोड़ी बहुत कमजोरियाँ हैं वे अगले कुछ वर्षों में समाप्त हो जाएगी। लेकिन वह इस समय आपके लिए महत्वपूर्ण हथियार बन चुका है। क्या वह कोई कंप्यूटर है? हम उसका प्रदर्शन देखना चाहते हैं। जब तक हम उस हथियार की धार नहीं देख लेते, कैसे यकीन करें?
उसके लिए आप सबको बुलाना, बुलाया है। आप उसकी प्रतियोगिता का अनुमान, उपयोगिता का अनुमान स्वयं लगा सकते हैं। वह कंप्यूटर नहीं परंतु इंसान होते हुए भी कंप्यूटर से तेज कार्य की क्षमता रखता है। आश्चर्यजनक! एक इंसान कंप्यूटर को मात कर जाए कर जाए? हो सकता है यह यह गप हो। Nagraj सभी अभी सामने के मंच पर प्रकट होगा, जहाँ आप उसकी क्षमताओं और ताकत का प्रदर्शन देखेंगे। Nagraj मंच पर प्रकट हो गया। सभी मेहमानों का Nagraj का अभिवादन। आप लोग दुनिया में खतरनाक आतंकवादी संगठनों के सर सर पर सर दा, सरदार हैं। आप सभी सभी की किसी न किसी फन में महारत हासिल किए हुए हैं। आप में से चार ऐसे व्यक्ति मंच पर आ जाएँ जिनका निशाना अचूक हो। हॉल के चार व्यक्ति उठकर मंच पर आ गए। सबसे पहले आप लोग अपना परिचय दें। वे अपना परिचय देने लगे। मुझे जॉनी कहते हैं। मैं टेक्सास का सबसे खतरनाक गनमैन हूँ, जिसकी कोई भी गोली आज तक खाली नहीं गई। मुझे यूसुफ बिन अली खान कहते हैं। मैं मिडिल ईस्ट के में मुझ, मुझे मौत का सौदागर कहा जाता है। अगर आप कहें कि उड़ती चिड़िया के आँख पर गोली मारना है तो गोली आँख पर ही लगेगी। मैं ड्रैगन, यूरोप का सबसे खतरनाक गन मास्टर। मैं मैं हूँ हुड, पश्चिम जर्मनी में मुझे निशाने का रॉबिन हुड कहा जाता है। आप लोग शपथ लें कि अपनी गोलियों से Nagraj को ख़त्म करने के नी, नीचे उतरेंगे, ख़त्म करके नीचे उतरेंगे। हम सब कसम खाते हैं। मैं इस घड़ी में अलार्म अलार्म भर रहा हूँ। एक मिनट के अंदर अंदर अलार्म बजते और अलार्म बजाते ही आप अपनी गन निकाल कर Nagraj का फायर करे फायर करते हैं। एक मिनट बाद टिक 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 टिक, ओह उफ आह सू सू। क्या हुआ? उन्हें क्या हो गया? अरे सांप, इनकी कलाइयों पर मैंने सांप देखे थे, लेकिन सांप अब हैं कहाँ? क्या चारों मर गए? Nagraj, इन्हें जीवन दान दो। चारों को Nagraj के जहरीले सांपों ने डस लिया था। Nagraj उनका जहर खींचकर उन्हें जीवित जीवित करने में सक्षम था। शीघ्र ही। आप चारों ने क्या देखा? मैं कुछ देख नहीं पाया। जैसे ही रिवॉल्वर मेरे हाथ में आया, मैंने कलाई पर एक सांप को लिपटते देखा, जो डंक मारते ही न जाने कहाँ गायब हो गया। यही हमारे साथ भी हुआ।
चारों वापस अपनी सीटों पर बैठ गए। अब मैं किसी फाइटर को तलब करता हूँ। जो जिस विद्या का फाइटर होगा Nagraj उसी फन का प्रदर्शन करेगा। मैं मार्शल आर्ट का महारथी हूँ। Yes, I am a kung fu master. Martial art के दोनों योद्धा मंच पर आ गए थे। और कोई है इस आर्ट का महारथी? Nagraj तुम दोनों का अकेला प्रतिद्वंद्वी होगा। इसे खत्म कर दो। और फिर साएँ, ठाक ठाक, फुस फुस। यह स्नेक हैंड है। मैं इसके सामने पहले दर्जे का बालक की तरह लड़ रहा हूँ। सू सू, कमाल है, सांपों की रस्सी बनी और Nagraj उस पर झूलता हुआ। My God! क्या तुम लोग Nagraj की कोई और परीक्षा लेना चाहते हो? नहीं, हम इस प्रदर्शन से संतुष्ट हैं। प्रोफेसर नागमणि, आपने शानदार हथियार का निर्माण किया है। इस इसके अलावा भी Nagraj की बहुत सी विशेषताएँ हैं जो समय आने पर आपको मालूम हो जाएगी। गोलियों से छलनी होने पर Nagraj खुद को नहीं खुद ही उन्हें निकालकर अपने मार्ग पर चल पर चलता बनेगा और इसके शरीर में एक बूंद भी खून नहीं टपकेगी। इसके शरीर के रक्ताणु आम इंसानों की तरह नहीं है। इनकी प्रक्रिया बड़ी तेज है और सुरक्षित है। Nagraj के जिस्म और जिस्म पर जख्म होते ही उनका काम मशीनी अंदाज में शुरू होता है। पहले यह रक्ताणु अंदर पहुँच पहुँच चुके हानिकारक पदार्थ को बाहर निकाल देते हैं और फिर किसी माहिर सर्जन की तरह जख्म को बंद करते हैं। यह प्रक्रिया बड़ी तेज़ी से होती है और इस बीच उनका दूसरा दल घाव को रक्त प्रवाह रोके रहता है। और यह हथियार दुनिया के आतंकवादी गिरोह के लिए तैयार किया गया है। आने वाले पाँच सालों में इसका कोर्स सर्वथा पूर्ण हो जाएगा। और पाँच साल बाद Nagraj दीवारों से आर पार होने का कमाल हासिल कर लेगा। किसी दूर की वस्तु को इच्छा शक्ति से स्पर्श किए बिना उठा लेगा। गप ही लगती है यह बात। मुझे इसकी आस, आसाम में तोड़फोड़ के लिए तुरंत ज़रूरत है। अब Nagraj की बोली बो, लगेगी। सबसे ऊँची बोली को Nagraj को भाड़े पर लेने के का रेट तय तय समझा जाएगा और ऊँची बोली वाले को NAGRAJ के प्रयोग के लिए प्राथमिकता दी जाएगी। बोली शुरू की जाए। और मैं इसी जगह बैठे बैठे दुनिया का सबसे धनवान और ताकतवर इंसान बन जाऊँगा। पाँच हज़ार डॉलर, दस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख डॉलर। अंतिम बोली एक लाख डॉलर। तो NAGRAJ के एक भी मिशन की कीमत एक लाख डॉलर निश्चित हो जाती है। मिस्टर बुलडॉग की बोली सबसे ऊँची है, इसीलिए उन, उन्हें NAGRAJ का प्रयोग करने का अधिकार दिया जाता है। और मिस्टर बुलडॉग के सम्मान में हम आज शाम एक पार्टी देंगे। शाम की पार्टी में मिस्टर बुलडॉग, बधाई हो, क्या आपने हिंदुस्तान में तोड़फोड़ के लिए कोई बहुत बड़ा ठेका ले लिया है? यह तो सौदा है, है भाई, मैं उनसे एक करोड़ का डाक भी डलवा सकता हूँ। फिर तो तुम्हारी वजह से फिर तो तुम्हारी निगाह में ज़रूर कोई बहुत बड़ा खजाना है। अपना अपना कारोबार है। हमारी शुभकामनाएँ आपके साथ हैं, हम अगले माह की बुकिंग कर लेंगे। आतंकवादी गिरोहों के सर सरदारों का यह सम्मेलन समाप्त हो गया और बुलडॉग NAGRAJ को लेकर चल पड़ा। NAGRAJ, तुम्हें कबीले वाले के मंदिर में एक प्राचीन मूर्ति चोरी करनी है। वह मूर्ति बहुत प्राचीन है, सभी कबीले वालों वाले उसकी पूजा करते हैं और वह एक करोड़ रुपए मूल्य की है। मूर्ति तो कोई भी चोरी कर सकता है। तभी हेडक्वार्टर आ गया है, बाकी बातें नीचे होंगे होगी। NAGRAJ, देवी की मूर्ति चोरी करना इतना आसान होता तो अभी कभी की वह मूर्ति चोरी कर ली जाती। मुश्किल क्या है? कबीले के मंदिर में रखी वह मूर्ति पौराणिक है और कबीले के लोग उस मूर्ति के लिए प्राण प्राण का भी बलिदान कर देते हैं। मैं मूर्ति को आसानी से चुरा लूँगा। लेकिन फिर भी देवी की मूर्ति चोरी करना इतना सरल नहीं है, क्योंकि उसकी रक्षा मंदिर में रहने वाले सैकड़ों नाग करते हैं। नाग? नाग वैसे तो किसी को कुछ नहीं करते, लेकिन जब कोई मंदिर में बुरी नीयत से जाता है तो उसे डस लेते हैं। यह तो बहुत विचित्र मामला है। हमारे पाँच आदमी में मारे जा चुके हैं। मैं मूर्ति चुरा लाऊँगा।
उस मूर्ति का सुरक्षा का क्या प्रबंध है? उस मूर्ति की सुरक्षा एक संन्यासी भी करता है। लोग उसे महात्मा गोरखनाथ के नाम से पुकारते हैं। वह संन्यासी आसाम के जंगलों में कहीं रहता है, लेकिन उसका निवास किसी को मालूम नहीं। वह सफ़ेद बालों वाला शक्तिशाली इंसान है। वह भी मुझे नहीं रोक सकता सकेगा। वह एक चमत्कारी इंसान है। लोग कहते हैं कि उसकी आयु दो सौ वर्ष है। सभी कबीले वाले उसकी बात मानते हैं। मैं उसका भी खेल खत्म कर दूँगा। NAGRAJ ने मिशन पर रवाना होने की पूरी तैयारी कर ली। क्या तुम किसी को साथ ले जाना चाहते हो? नहीं, बस राका मुझे जंगल की सीमा तक छोड़ देगा। मैं तुम्हें पुल के पास छोड़ूँगा। वापस में जीप वहीं मिल जाएगी। पुल पुल पर पार करके NAGRAJ बस्ती में पहुँचा। बस्ती में इंसानों का पहरा भी है, इसे गुजर जाने देता हूँ। जागते रहो। मंदिर के मंदिर के पा, पार्श्व भाग में बड़ी खतरनाक पहा, पहाड़ी पर खड़ी है इसकी पिछली दीवार। NAGRAJ खुर खुरदर खुरदरी दीवार पर आसानी से चढ़ गया और फिर शीघ्र ही NAGRAJ नागरसी का प्रयोग करता हुआ सू सू। अब चलूँ नीचे मंदिर के अंदरूनी भाग में। नीचे पहुँचने पर बाहर के कपाट बंद हैं और मैं अंदर आ गया हूँ। अब यह दरवाज़ा नागानंद NAGRAJ का दायां हाथ। नागानंद, तुम जाकर पता लगाओ कि इसे अंदर से कैसे खोला जाता है। ओह, दरवाज़ा खुल रहा है। मेरे शागिर्द ने अपना कमाल दिखा दिया। बड़ा अलौकिक प्रकाश है यह। तभी फुस फुस फुस, अरे नादानो, मुझ पर जहर उगल रहे हो, ठहरो अभी चखाता हूँ मज़ा। NAGRAJ के शरीर पर डसने वाले सभी सांप पानी बनकर पिघल जाते हैं। देख लो NAGRAJ पर जहर जहर उगल लेने का अंजाम। बचे हुए नाग NAGRAJ की जहरीली फुफकार से धराशायी हो गए। और फिर NAGRAJ मूर्ति की तरफ़ लपका। लेकिन तभी फुस फुस यह मुकाबला जोरदार रहेगा। मेरी जहरीली फुफकार का इस पर प्रभाव नहीं हुआ। इसका मतलब यह किसी विशेष दर्जे का नाग है। साँय। फुस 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 फुस। धुप। उफ बाकी उफ बाकी खतरा खतर उफ वाकई खतरनाक बाल बला थी। सचमुच इस मूर्ति को चुराना आसान काम नहीं। लेकिन अब यह मूर्ति मेरे हाथों में है। अब यह यहाँ से चलना चाहिए। और फिर सूं सूं। गश्त करते चौकीदार ने मंदिर के गुंबद पर प्रकाश देखा तो वह कौन है मंदिर के गुंबद पर? बस्ती में शंख और तुराही बज उठे, जो खतरे का संकेत था। टू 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 टू। और खतरा मुझे इस बस्ती से तुरंत निकल जाना चाहिए। वह वह भाग रहा है, पकड़ो, घेर लो, जाने न पाए। कबीले को खबर कर दो, कबीलों को खबर कर दो, चारों तरफ से घेर डालो। सक सक तीर भालों की बौछार चल पड़ी। सक सक ढिप सू सू। सांप सांप। चारों तरफ से घेरा घेरा।